क्या होगा अगर प्रितिभी घुमना बन करते? प्रितिभी अपनी धूरी पर अगर घुमना बन कर देती है, तो दोस्तो समझ लो हमारे लग गए. तो गाइस, इससे सबसे पहले तो दिन और रात होना बंद हो जाएंगे. प्रितिभी के कुछ हिस्से में हमेशा के लिए दिन रह जाएगा और कुछ हिस्से में हमेशा के लिए रात. धर्ती का जो हिस्सा सूरज की तरफ होगा, वहां केवल दिन ही होगा, और पीछे वाले हिस्से में केवल रात ही रह जाएगा. एक और बात प्रिथिवी का कुछ हिसा ऐसा होगा जहांपे सूर्य उदे का महौल बनके रह जाएगा और कुछ जगहें ऐसी होंगी जहांपर हमेशा के लिए सूर्य अस्त का महौल बना रहेगा यानि ना तो सूर्य उपर आएगा ना ही वो नीचे जाएगा अपने स्थान पे ही बना रहेगा यह वीडियो बहुत ही मज़दार होने वाला है तो दोस्तो इससे पहले चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर दें और हो सके तो चिप्स का पैकट लेके बैठें तो करते हैं वीडियो सुरू हमारा पृत्यवी सौर मंडल का एक अनोखा ग्रय है इसकी सरचना और इस पर मिलने वाले वातावरन इसे जीने के लिए एकदम खास बनाता है पृत्यवी के साथ सौर मंडल के अन्यग्रय सूरच का चक्कर लगाते हैं लेकिन इसके अलावा पृत्यवी का एक सबसे बड़ा गुण है और वा गुण ये है कि यह अपने धूरी पर घूमती रहती है जरा सोचिए क्या होगा अगर पृत्यवी घूमना बन कर दे दोस्तो जैसा कि आपको पता ही है कि पृत्यवी को अपने धूरी पर एक चकर लगाने में 24 घंटे का समय लगता है और इनहीं में 12 घंटे दिन होते हैं और 12 घंटे रात पृत्यवी सूरच के चारो और चकर लगाती है तब ही धर्ती पर मौसम बदलते हैं ऐसे में धर्ती घूमना बन कर देती है तो इसके एक हिस्से में हमेशा के लिए दिन रह जाएगा और पीछे वाले हिस्से में हमेशा के लिए रात ही होकर रह जाएगा प्रित्वी अपने धूरी पर लगबग सतार सो किलोमेटर प्रती घंटे की रफ्तार से गुमती है और वही ये अगर घुमना बन कर दे तो लगबग इतनी ही रफ्तार से तुफान आंधिया चलने लगेंगी इसके अलावा प्रित्वी के रुकने से भयंकर तबाही मचेगी खतरनाक तुफानों का सामना करना पड़ेगा और तुफानों की रफ्तार काफी तेज होगी कई जगह पर तो बड़े-बड़े भुकम पाएंगे कई हिस्से में जवाला मुखिया फटने सुरू हो जाएंगे और धर्ती पर कई तरह के बदलाव आपको देखने को मिलेंगे पर उस बदलाव को देखने के लिए हमें जिन्दा होना आवस्यक है तो दोस्तों समुंदर का सारा पानी बड़े-बड़े सहरों को अपनी गोद में समालेगा इसलिए जैसा चल रहा है वैसा ही चलता रहे इसी में हम सब की भलाई है तो दोस्तों यहां तक आ गए हो तो वीडियो अच्छी जरूर लगी होगी तो ऐसे ही अंतरीक छवाली रहस में वीडियो देखने के लिए आप इस चैनल को सस्क्राइब कर सकते हैं और बेल आइकन नोटिपिकेशन को ओन रखें अपडेट वीडियो के लिए थाइंक्यू गाइस